करंटली मेरी website call bloggingos.com को अगर मैं गूगल के पेज स्पीड इनसाइट में जाके चेक करता हूं, उसकी मोबाइल में स्पीड और परफॉर्मेंस दिखा रहा है 31 और डेस्कटॉप पे दिखा रहा है 82। लेकिन कुछ पांच मिनट के इंप्लीमेंटेशन के बाद में जब मैंने इसको फिर से रीटेस्ट किया तो इसके बाद मुझे मोबाइल में गूगल पेज स्पीड दिखा रहा है 83 और डेस्कटॉप में क्रॉस कर गया है क्लोजली 98। तो वो पांच step with simple three to four clicks आप किस तरीके से आपकी website की स्पीड और परफॉर्मेंस को इंक्रीज कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं डिटेल में बताने वाला हूं। सो गाइस, एक बार फिर से आपका MR VYAS में स्वागत और ऐसे ही प्रीमियम टिप्स जो आपको आपकी ब्लॉगिंग की जर्नी में जबरदस्त हेल्प कर सके, उसके लिए आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और अगर एग्जिस्टिंग सब्सक्राइबर है तो बने रहिए फ्यूचर वीडियोस के लिए और भी धमाकेदार इनसाइट टिप्स इस चैनल पे आने वाली हैं। बिना किसी डिले के शुरुआत करते हैं, मैंने क्या-क्या स्टेप्स फॉलो किया और एज इट इज स्टेप्स आपको भी फॉलो करना है। एग्जाम्पल के लिए मेरी website call bloggingvoice.com जो मेरा प्राइमरी ब्लॉग है जहां पर मैं एसईओ रिलेटेड इंफॉर्मेशन शेयर करता हूं, तो इस ब्लॉग का ऑप्टिमाइज होना बहुत ज्यादा कंपलसरी है और उसमें भी सबसे ज्यादा तब जब मैं मोबाइल ऑप्टिमाइजेशन की बात करूं, क्योंकि most of the traffic mobile से आता है। इससे मैं एक आपको चीज और अवेयर करवाना चाहता हूं गाइस, ब्लॉगिंग सुप्रीम लॉन्च पैड का जो हमारा प्रीमियम कोर्स है उसकी प्राइसिंग में चेंजेस आने वाला है within next two days. So अभी की बेस्ट प्राइस पे अगर आपको ग्रैब करना है, आप सिंपली ऑफर एंडिंग सून पे जा करके इसको क्लेम कर सकते हैं। तो चलिए गाइस, बात करते हैं एग्जैक्टली मैंने ऐसे क्या स्टेप्स फॉलो करना है जिससे कि मेरी साइट की स्पीड में बूस्ट हो जाएगा। एनीवेज, सबसे पहले मैं क्या करूंगा, इस पर्टिकुलर साइट पे एक बार फिर से मैं एनालाइज में जाकर के इसको रन करूंगा ताकि हमें पता चले कि उसका करंट स्टेट्स क्या है। ओके, तो मैं इसको पहले रिफ्रेश करता हूं एंड then यहां पर जाता हूं bloggingvoice.com, then analyse करता हूं। देन मैं फिर से स्टेप्स को इंप्लीमेंट करूंगा एंड देन आपको दिखाऊंगा कि कैसे ये ऑप्टिमाइज करता है विद सिंपल क्लिक्स। जैसे मैंने इसको एनालाइज किया, अभी यहां पर गूगल का पेज स्पीड चेकर चेक कर रहा है कि करंटली मोबाइल की स्पीड कितनी है और डेस्कटॉप की कितनी है। तो नेक्स्ट चेक के अंदर मुझे मोबाइल दिख रहा है 26 और डेस्कटॉप दिख रहा है क्लोजली 83 और इसी में हम बूस्ट करने वाले हैं। तो उसके लिए गाइस आपको सिर्फ और सिर्फ दो प्लगइन्स को इंस्टॉल करना और ये दोनों प्लगइन आपको पूरी तरीके से हेल्प करने वाले हैं आपके पोस्ट को और आपकी website को ऑप्टिमाइज करने के लिए। एक चीज आपको यहां पे समझने की जरूरत है, किसी भी website में दो इंपॉर्टेंट क्राइटेरियाज होते हैं। सबसे पहली चीज, अगर आप होम पेज की बात करें तो यहां पर इमेजेस होते हैं, यहां पर टेक्स्ट होते हैं और बहुत सारी ऐसी डिटेल चीजें होती हैं और इसी की वजह से अगर आप इसको ऑप्टिमाइज नहीं करते तो आपको Core Web Vital के इश्यूज भी आते हैं और अगर आपका होम पेज प्रॉपरली ऑप्टिमाइज नहीं है तो कहीं ना कहीं ट्रैफिक के भी चैलेंजेस रहते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको आपके ब्लॉग के बैकएंड के अंदर जाना है, जहां पर आपको इंस्टॉल की बजाय ऐड न्यू प्लगइन पे क्लिक करना है। मतलब हम यहां पर सबसे पहले स्टेप के अंदर करने वाले हैं हमारे होम पेज को ऑप्टिमाइज, और स्टेप टू के अंदर हम जो करने वाले हैं गाइस वो होगा इस website के बैकएंड को ऑप्टिमाइज। तो अगर हम दोनों ऑप्टिमाइज कर लेते हैं तो अल्टीमेटली आपकी ओवरऑल website की स्पीड इंक्रीज हो जाएगी। ओके, तो सबसे पहले आपको ऐड न्यू प्लगइन के अंदर आना है, फिर यहां पर एक प्लगइन सर्च करना है जिसका नाम है 10 वेब इसको लिखने के बाद आपको सिंपली सर्च करना है, अदरवाइज इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे 10 वेब बूस्टर के नाम से एक प्लगइन आपको दिख रहा है। इसको आपको पहले इंस्टॉल करना है, इसके बाद में इसको एक्टिवेट करना है। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ तो मैं इसको फिर से रीएक्टिवेट करूंगा और एक्टिवेट करने के बाद में जैसे ही वो आपका स्टेप्स खत्म हो जाता है, इसके बाद आपको दो स्टेप्स करना है। सबसे पहले आपको 10 वेब बूस्ट वाली वेबसाइट पे एक अकाउंट बनाना है, देन आपकी साइट ऑटोमेटिकली ऑप्टिमाइज हो जाएगी। तो मैं यहाँ पे साइन अप एंड कनेक्ट पे क्लिक करूंगा, वो मुझे उसकी वेबसाइट पे लेके जाएगा। अगर आपके पास एग्जिस्टिंग अकाउंट है आप उसको लिंक कर सकते हैं, या फिर नहीं है तो आप यहाँ पे sign up with Google type कीजिए और आपकी कोई भी गूगल का अकाउंट यहां पर उसके साथ में एक अकाउंट बना सकते हैं। मैंने M R V S idea at the rate Gmail dot com को सेलेक्ट किया एंड देन आफ्टर मेरा अकाउंट क्रिएट हो गया और रेस्ट स्टेप्स ऑटोमेटिकली होगा। हम कुछ नहीं करने वाले हैं। यहां पर सिंपली आपको बेसिक से चीजें चूज करनी है, जैसे एक अकाउंट बनाते हैं, कितने टीम लोग हैं, कितने मेंबर्स हैं, एवरीथिंग। जैसे आप ये सेटअप कंप्लीट करते हैं आपको आगे प्रोसीड करना है एंड देन इतना स्टेप्स करने के बाद आप डायरेक्टली इस वाले एरिया के अंदर आ जाएंगे। इसके बाद आपको यहां पर कुछ नहीं करना है, ये ऑटोमेटिकली आपकी साइट को ऑप्टिमाइज करेगा। यहां पर आपको दिख रहा है your home page is being optimised right now. यहां पर ये हार्डली आपका 10 टू 30 सेकंड्स के बीच में टाइम लेगा। सबसे पहले आपकी वेबसाइट का करंट स्कोर क्या आता है गूगल पेज स्पीड का, ये उसको रिट्राइव करेगा। इसके बाद में आपकी वेबसाइट के फ्रंट एंड, क्योंकि हमने अभी सिर्फ फ्रंट एंड को ऑप्टिमाइज किया हुआ है, उसको ऑप्टिमाइज करना चालू कर दिया है। अभी जैसे आपका फ्रंट एंड ऑप्टिमाइज हो जाता है, आप देख सकते हैं अभी नया स्कोर कैलकुलेट हो रहा है कि फ्रंट एंड को ऑप्टिमाइज करने के बाद में अभी आपकी वेबसाइट का न्यू स्कोर क्या बनेगा। तो इसको 100% जैसे ही हो जाता है, इसके बाद आपका complete optimization for home page complete हो जाता है and then we will see कि नया स्कोर हमारी वेबसाइट के लिए क्या जनरेट होता है और वो रिपोर्ट आपको इसके डैशबोर्ड में भी दिखेगी। साथ ही साथ हम गूगल पेज स्पीड में जाकर के एक बार फिर से रीचेक करेंगे कि हमारी वेबसाइट का नया स्कोर क्या है। अगर आप अभी तक बने हुए हैं तो डेफिनेटली सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि ये प्रीमियम इंफॉर्मेशन आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में मैं ऐसे ला के दूंगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ओरिजिनल स्कोर कहीं ना कहीं लिटिल बिट इशू की वजह से ये आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहा है, बट द न्यू स्कोर आपका डेस्कटॉप पे हो चुका है 99 और मोबाइल पे पहुंच गया है 72। आप इसको सिंपली मिनिमाइज कर सकते हैं और इस वाले पेज को रिफ्रेश कर सकते हैं, मतलब ऑप्टिमाइजेशन हो गया है। अभी मैं क्या करूंगा, यहां पर आऊंगा नए गूगल पेज स्पीड के चेकर पे और सिंपली एनालाइज पे क्लिक करूंगा। लेट्स सी कि अभी हमारा नया स्कोर क्या आने वाला है, क्योंकि पुराना स्कोर ये था कुछ, जहां मोबाइल में था 26 और डेस्कटॉप में था कुछ 83। अभी मैं इसको स्क्रॉल करके देखूंगा, ये फिर से रीचेक कर रहा है जब हमने वो इंप्लीमेंटेशन किया एंड लेट्स सी कि अभी क्या क्या ऑप्टिमाइज हुआ है। तो will wait until new record will come. तो यहां पर आप देख सकते हैं अभी मोबाइल में इंस्टेंटली स्कोर बूस्ट होके पहुंच गया है क्लोजली 26 से सीधा 68 को।
और अगर मैं डेस्कटॉप की बात करूं, स्कोर 83 से सीधा पहुंच गया है कहीं ना कहीं 98 के आसपास का। और इसमें अगर आपको टाइमली चेंजेस और अपडेट देखना है, आप सिंपली यहाँ पे मैनेज पे क्लिक कर सकते हो और यहां पर आपको दिखाई देगा आपका न्यू स्कोर अभी क्या दिख रहा है और इसको आपको फिर से री एनालाइज करना, आप यहां से री एनालाइज कर सकते हैं। तो ये तो बात थी आप कैसे फ्रंट पेज को ऑप्टिमाइज करें, लेकिन अगर आपको आपकी पूरी website के एवरी इंडिविजुअल पेजेस को ऑप्टिमाइज करना तो ऑब्वियसली आपको कुछ रिकमेंडेड होस्टिंग्स को यूज करना होगा। लेकिन इनकी जो होस्टिंग है लिटिल बिट एक्सपेंसिव है। If you wanted you can migrate your website to this individual site, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बट वो आपके सारे पेजेस को कुछ इसी तरीके से ऑप्टिमाइज कर देंगे जिससे आपको Core Web Vital के इश्यूज भी नहीं आएंगे। तो एग्जांपल के लिए यहां पर आप 10WebHost पे जा सकते हैं, देख रहे हैं इनके कि बहुत सारे अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट प्लान्स और मंथली बेसिस पे इंस्टेड कि आप क्लाउड में जाए, ये आपके लिए बेटर सॉल्यूशन हो सकता है, तो वो आपकी चॉइस है। तो that was number one, कैसे फ्रंट पेज को ऑप्टिमाइज करना है। लेकिन यहां पे गए बगैर अगर आपको बैकएंड को भी पूरी तरीके से ऑप्टिमाइज करना है तो गाइस फिर से यहाँ पे प्लगइन के सेक्शन के अंदर आना है और ऐड न्यू पे एक और एडिशनल प्लगइन को इंस्टॉल करना और वहां पे सिंगल क्लिक करते आपका काम बन जाएगा। तो मैं फिर से ऐड न्यू में आऊंगा, यहां पर W P hyphen D B manager को जैसे आप टाइप करेंगे आपको एक प्लगइन दिखाई देगा, इसको आपको इंस्टॉल करना है और इस प्लगइन को एक्टिवेट करना है। Then after ये आपकी साइट की पूरी की पूरी बैकएंड की जो डेटाबेस है उसको ऑप्टिमाइज कर देगा, उसमें कोई एम्प्टी टेबल्स है, उसमें कोई रॉ डेटा है, ये सब कुछ क्लियर आउट करके आपके डेटाबेस को प्रॉपरली ऑप्टिमाइज कर देगा। कैसे करना है I will show you किस तरीके से स्टेप को फॉलो करना है। तो जैसे वो प्लगइन इंस्टॉल हो जाता है गाइस, आपको यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में एक डेटाबेस के नाम से एक चीज दिखाई देगी, आपको यहाँ पर जाना है ऑप्टिमाइज डीबी के अंदर। तो ये जो ऑप्टिमाइज डीबी है वहां पर आने के बाद में आपको दिख रहा है ये आपके सारे के सारे डीबी डिफरेंट डिफरेंट डेटाबेस की जो भी टेबल्स है वो टेबल्स आपको यहाँ पे दिख रही है। कुछ नहीं करना, आपको सिंपली यहाँ पे नो पे रखना है। वंस एवरी मंथ अगर आप इसको शेड्यूल करना चाहे कर सकते हैं। और यहां पर आने के बाद आपको सिंपली ऑप्टिमाइज पे क्लिक करना है और जैसे आप इसको ऑप्टिमाइज पे क्लिक करेंगे यहां पर एक मैसेज पॉपअप हो जाता है, that means कि आपका डीबी ऑप्टिमाइज हो चुका है। तो यहां पे देख सकते हैं आप ये पूरी के पूरी टेबल्स इसने ऑप्टिमाइज कर दिया। And that's how let's go back and recheck कि क्या इसके बाद भी कोई स्कोर में कोई चेंजेस आया नहीं आया। तो मैंने एक बार फिर से एनालाइज पे क्लिक किया, let's come back and let's see whether कोई चेंजेस आया नहीं आया। But anyways we have already crossed जो हमारा अर्लियर जो भी स्टेट्स था उसके कंपैरिजन में हमने ऑलरेडी इंप्रूव कर दिया within last 4 to 5 steps, right. और इसको एज इज आप रिप्लिकेट कर सकते हैं। उस प्लगइन का जो भी डिटेल्स है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप डायरेक्टली इंस्टॉल और डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं अभी यहां पर मोबाइल की स्पीड दिखा रहा है 79 और डेस्कटॉप पे पहुंच गया 90 99 के आसपास। तो कहीं ना कहीं ये 90 टू 99 के बीच में वेरी करेगा अगर आप इन सारे स्टेप्स को फॉलो करेंगे। होपफुली ये आपको बहुत ही ज्यादा पसंद आया होगा। ऐसी प्रीमियम Videos आपको फ्यूचर में भी आती रहेगी। सिर्फ आपको करना है चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और हमारे साथ बने रहिए। आज के लिए इतना, फिर मिलेंगे अगले वीडियो के अंदर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।